Brought to you by KuKu FM. Download the app now.
नमस्कार, मेरा नाम है Nikhil और आप देख रहे हैं हमारा स्पेशल शो तारीख। इसमें हम सुनाते हैं उस तारीख से जुड़ी भारत की ऐतिहासिक कहानियां। आज 2 सितंबर है और आज की तारीख का संबंध है एक हवाई दुर्घटना से। तारीख थी उसकी 7 सितंबर 2009, सोमवार का दिन था। वीकेंड पर छुट्टी मनाने के बाद लोग सुबह सुबह ऑफिस जाते हुए अखबार के पन्ने पलट रहे थे। अखबार में दुनिया भर की खबरें तो थी ही, साथ ही एक हेडलाइन थी जो सारे न्यूज़पेपर्स के फ्रंट पेज पर चस्पा थी। पिछले 5 दिनों में आंध्र प्रदेश में 300 से ज़्यादा लोगों की हार्ट अटैक से मृत्यु की खबर थी। नीचे बताया हुआ था कि हार्ट अटैक के अलावा 50 से ज़्यादा लोगों ने आत्महत्या का प्रयास किया था। अकेले वारंगल जिले में 46 लोग हार्ट अटैक से मरे थे और 12 लोगों ने आत्महत्या कर ली थी। यूं तो भारत में हर साल हज़ारों लोगों की मौत दिल का दौरा पड़ने से होती है, लेकिन एक हफ्ते के अंतराल में एक ही राज्य में इतने लोगों की मौत एक चौंकाने वाली खबर थी। ऊपर से आत्महत्या की खबर तो और भी हैरान करने वाली थी, लेकिन उस दिन इस खबर को पढ़कर किसी को कोई अचंभा नहीं हुआ था। जैसे सब पहले से जानते हो कि ऐसा क्यों हो रहा था, लेकिन जैसे दुनिया में सबकी ज़िंदगी की कीमत बराबर नहीं, मौत भी तराजू पर बराबर नहीं तुलती है। उस दिन भी कुछ ऐसा ही हुआ। लोगों की आंखें नम थी, उन्हें हार्ट अटैक से मरने वालों का दुख था, लेकिन इससे बड़ा सदमा एक दूसरी मृत्यु का था। सदमा जो अपने साथ साथ कई और लोगों को हार्ट अटैक दे गया। लोगों को जिसकी मौत का गम सता रहा था वो कोई आम व्यक्ति नहीं था। कौन था ये व्यक्ति, ये जानने के लिए इसके ठीक 5 दिन पहले की घटना पर चलना होगा। वो 2 सितंबर का दिन था। शाम आते आते हैदराबाद के मंदिरों और मस्जिदों और गिरजों में भीड़ इकट्ठा हो गई। कहते हैं दुनिया में मृत्यु से ज्यादा कोई चीज आपको आस्तिक नहीं बनाती। पूजा स्थल में इकट्ठा हुए लोगों को भी यही डर अपने इष्ट के पास ले आया था। लोगों की आंखों में आंसू थे और हाथ श्रद्धा से जुड़े हुए ईश्वर की प्रार्थना में लीन थे। उस दिन शाम को पूरे हैदराबाद की सड़कों पर नारे लग रहे थे, राजशेखर रेड्डी जिंदाबाद। जिंदाबाद का नारा अमूमन समर्थन जताने के लिए लगाया जाता था, जाता है आज, लेकिन ये एक पुकार थी राजशेखर रेड्डी की सलामती की। डॉक्टर येदुगुरी सादिंती राजशेखर रेड्डी YSR, Andhra Pradesh के मुख्यमंत्री, जो अपने 30 साल के राजनीतिक करियर में कभी चुनाव नहीं हारे, 4 बार विधायक रहे, 4 बार ही लोकसभा सांसद भी रहे। 2004 में पहली बार आंध्र के मुख्यमंत्री बने और 2009 में दोबारा चुनाव जीतकर सत्ता पर काबिज भी हुए। 2009 के सितंबर महीने तक रेड्डी को दूसरा कार्यकाल संभाले हुए 4 ही महीने हुए थे, लेकिन शुरुआती महीनों में ही वो 100 से ज्यादा गांवों का दौरा कर चुके थे ताकि विकास कार्यों की समीक्षा कर सकें। इसी कड़ी में 2 सितंबर 2009 को उनका एक प्रोग्राम तय था। उन्हें Chittoor जिले के गांवों के दौरे पर जाना था।
तीन दिन पहले आंध्र प्रदेश के एविएशन विभाग से इस यात्रा के लिए एक Helicopter को तैयार रखने को कहा गया। इकतीस तारीख को मेंटेनेंस स्टाफ ने एक Bell 430 helicopter को इस यात्रा के लिए तैयार किया। 2 सितंबर को सुबह छह बजकर पंद्रह मिनट पर पायलट एस के भाटिया और को पायलट एम एस रेड्डी का प्री फ्लाइट मेडिकल चेकअप हुआ। दोनों पायलट्स ने एक 10 मिनट की टेस्ट फ्लाइट भी ली। मुख्यमंत्री की यात्रा के लिए सुरक्षा के सभी इंतजाम सुनिश्चित किए गए। इसके बाद साढ़े छह बजे बेगमपेट हवाई अड्डे के वीवीआईपी पॉइंट पर चॉपर को उड़ाने के लिए पोजीशन कर दिया गया। अंत में बॉम्ब डिटेक्शन यूनिट ने भी Helicopter का फाइनल चेकअप किया और यात्रा के लिए हरी झंडी दी। उड़ान का समय तय किया गया था साढ़े सात बजे, लेकिन उस दिन मौसम था खराब, इसीलिए उड़ान में देरी हुई। दोनों पायलट्स ने मौसम विभाग से एक और ब्रीफिंग ली और आखिरकार सुबह आठ बजकर अड़तीस मिनट पर Helicopter तीन यात्रियों को लेकर उड़ चला। चौपर में मुख्यमंत्री YSR Reddy के अलावा विशेष सचिव पी सुब्रमण्यम और मुख्य सुरक्षा अधिकारी ए एस सी वेस्ली भी शामिल थे। उड़ान के कुछ ही देर बाद मौसम और ज्यादा खराब हुआ। नौ बजकर बारह मिनट पर Chennai regional H F radio ने Helicopter से संपर्क किया। पायलट ने बताया कि आसमान में घने बादल हैं और चौपर 5500 फीट की ऊंचाई पर है। चेन्नई एच एफ रेडियो ने पायलट से कहा कि वो साढ़े नौ बजे दोबारा उनसे कांटेक्ट करे, लेकिन इसके तुरंत बाद चौपर रडार से गायब हो गया। बहुत कोशिशों के बाद जब चौपर से कोई कांटेक्ट नहीं हो पाया तो एचएफ कमांड को किसी अनहोनी का अंदेशा हुआ। तुरंत केंद्र को सूचना दी गई और दिन होते होते तलाशी अभियान शुरू कर दिया गया। ये भारत के सबसे बड़े तलाशी अभियानों में से एक था उस वक्त। सबसे पहले तलाशी के लिए चार हेलीकॉप्टर्स भेजे गए और साथ में 80 पैराट्रूपर्स की एक टीम भी search operation के लिए लगा दी गई। देर रात तक चले ऑपरेशन के बावजूद पहले दिन सर्च टीम को Helicopter का कोई सुराग नहीं मिला। तलाशी अभियान असफल रहा। इसके बाद अगले दिन 3 सितंबर को सुखोई थर्टी एम के आईज भी सर्च मिशन में शामिल किए गए। ये विमान थर्मल इमेजिंग प्रणाली से लैस थे। इसके साथ ही दुर्घटना क्षेत्र की मैपिंग के लिए इसरो के उपग्रहों को भी फोकस किया गया। साथ ही CRPF के 5000 जवानों को जंगल का चप्पा चप्पा छानने के लिए लगाया गया। Helicopter Nallamala के जंगलों में लापता हुआ था, जो कि नक्सल प्रभावित इलाका था। सुरक्षा बलों को इस बात की चिंता थी कि दुर्घटना में कहीं नक्सलियों का हाथ न हो, इसीलिए नक्सल रोधी बल ग्रेहाउंड्स को भी इस अभियान में शामिल किया गया। काफी खोजबीन के बाद 3 सितंबर की सुबह साढ़े आठ मिनट पर वायुसेना के एम आई एट Helicopter ने दुर्घटनाग्रस्त चौपर का पता लगाया। कर्नूल से 70 किलोमीटर दूर रुद्रकोंडा की पहाड़ी पर चौपर का मलबा था। पेड़ से टकराकर चौपर जमीन पर क्रैश हुआ था और उसमें आग लगी थी। दिन में साढ़े बारह बजे प्रधानमंत्री कार्यालय ने Helicopter के दुर्घटनाग्रस्त होने और इसमें सवार रेड्डी सहित सभी 5 लोगों की मृत्यु हो जाने की पुष्टि की। तलाशी टीम ने चौपर में लगे कॉकपिट वॉइस रिकॉर्डर सीवीआर को रिकवर किया और उसे जांच के लिए बैंगलोर लाया गया। दुर्घटना के कारण सीवीआर में चूंकि खराबी आ गई थी, इसीलिए पहले बेल कंपनी के इंजीनियर्स को बुलाया गया, लेकिन उनसे भी जब वो ठीक नहीं हुआ तो उसे अमेरिका में बेल कंपनी के हेडक्वार्टर्स में भेजना पड़ा। सीवीआर से जो डिटेल्स और जानकारी मिली वो इस प्रकार थी। चेन्नई एचएफ रेडियो से कांटेक्ट होने के बाद सुबह नौ बजकर बीस मिनट पर चौपर ने कृष्णा नदी को पार किया।
तब तक टेक ऑफ किए 42 मिनट हो चुके थे। इसके चंद सेकंड बाद ही पायलट को ऑयल ट्रांसमिशन में कुछ दिक्कतें नजर आने लगी। दोनों ने फ्लाइट मैनुअल और इमरजेंसी चेकलिस्ट में देखा कि इन हालात में क्या करना चाहिए। यहीं पर दोनों से एक बड़ी गलती हो गई। मौसम खराब था और फ्लाइट प्लान के अनुसार उन्हें वीएफआर मोड में फ्लाई करना था। वीएफआर यानी विजुअल फ्लाइट रूल्स, जो खराब मौसम में उड़ान भरने के दौरान फॉलो किए जाते हैं। इस दौरान डेक पर, फ्लाइट डेक मतलब Helicopter के अंदर जो इंस्ट्रूमेंट्स हैं, उनके बजाय पायलट को अपने विजन का, अपनी नज़र का इस्तेमाल करके उड़ान तय करनी होती है, उसकी दशा और दिशा जो आप सामने देख पा रहे हैं उसके हिसाब से अपनी पाथ चुनिए। जबकि दोनों पायलट्स उस समय आईएफआर यानी इंस्ट्रूमेंट फ्लाइट रूल फॉलो कर रहे थे। फ्लाइट डेक पर अलग-अलग इंस्ट्रूमेंट्स मौजूद होते हैं। आईएफआर मोड में निर्णय लेते वक्त अपने विजन के बजाय इन्हीं इंस्ट्रूमेंट्स की रीडिंग को प्राथमिकता दी जाती है। फ्लाइट मैनुअल चेक करने के दौरान दोनों ने छह मिनट का समय लगा दिया। ये छह मिनट अंत में बहुत भारी पड़े। तब तक समय हो चुका था नौ बजकर छब्बीस मिनट और चॉपर एक तूफान में फंस गया था। अगर सही समय पर दोनों ने ध्यान दिया होता तो वो इससे बच सकते थे। सीवीआर की रिकॉर्डिंग से पता चला कि दोनों पायलट्स ने एक बार भी तूफान, डाइवर्शन या वापस लौटने का जिक्र नहीं किया। जाहिर था कि जब तक उन्हें तूफान का पता चला बहुत देर हो गई थी। सीवीआर के हिसाब से नौ बजकर सत्ताईस मिनट और चौबीस सेकंड पर को पायलट रेड्डी कहते हैं कि चॉपर नीचे जा रहा है। दस हज़ार फीट प्रति मिनट की गति से गिरते हुए चॉपर आउट ऑफ कंट्रोल हो गया, टॉर्क ड्रॉप होने लगा और रोटर और पावर टरबाइन अनियंत्रित रूप से घूम रहे थे। इसके ठीक 18 सेकंड बाद नौ बजकर सत्ताईस मिनट और बयालीस सेकंड पर चॉपर जमीन से टकराया और उसमें एक विस्फोट हो गया। रेड्डी के बेटे और परिवार ने Helicopter दुर्घटना को एक साजिश बताया। वाईएसआर के पिता वाईएस राजा रेड्डी की उन्नीस सौ अट्ठानवे में एक बम विस्फोट में हत्या कर दी गई थी। इसी परिवार में और हत्याएं भी हुई हैं। अभी से कुछ ही समय पहले यानी 2019 में, तारीख के हिसाब से समय साल 2019 में वाईएसआर के भाई Vivekanand Reddy की भी हत्या कर दी गई थी, जिसके बाद वाईएसआर के बेटे Jagan Mohan Reddy ने विपक्षी पार्टी पर आरोप लगाया था कि उनके पिता, चाचा और दादा तीनों की मौत में टीडीपी का हाथ है। उन्होंने कहा कि Helicopter क्रैश से दो दिन पहले विधानसभा में टीडीपी अध्यक्ष चंद्रबाबू नायडू ने वाईएसआर से कहा था कि वो कभी लौटकर नहीं आ पाएंगे। 2010 में सरकार ने Helicopter दुर्घटना की जांच के लिए एक विशेष कमेटी बनाई, जिसने अपनी रिपोर्ट में किसी भी साजिश की संभावना से इनकार किया और खराब मौसम और पायलट की लापरवाही को दुर्घटना का कारण बता दिया। आज के लिए बस इतना ही। तारीख की एक और किस्त लेकर के हम आपके सामने मौजूद रहेंगे अगले दिन, अगली सुबह को। तब तक के लिए नमस्ते।